अलो अब्रीबान दिस आशिश हुमार एंड फोप यू आज अम देखने वाले हैं और अबाउट आई-पी अड्रेस आई-पी अड्रेस असल में क्या है हमाले क्यों इंपोर्टेंट है इस एथिका लेकिंग साइबर सिक्यूर्टी फील्ड में यह क्या रोल प्ले कर रहा है क सकता है आप मेंसे काफी लोगों ने इस टर्म के बारे में आई-पी अड्रेस के बारे में ज़रू सुना होगा और काफ क्यों नहीं सुना होगा इस टोटली पाइब हम देखने वाले हैं कि यह है क्यों हमारे जिए जरूरी है और इसकी इंपोर्टेंस कितनी है हम देखने वाले हैं कि exactly IP address होता क्या है, ठीक है, इसके अंदर हमारे पास कुछ categories आती है, जैसे IPv4 और IPv6 यह types आते हैं, तो यह दोनों में क्या difference है, दोनों क्या है, then हम देखेंगे type of IP addresses, IP addresses कितने types क्यों होते हैं, उसके बाद सबसे पहले उन में से, जो दो type है, public और private, उनको हम define static और dynamic IP addresses, तो यह हमारा पूरा flow रहने वाले है, हम यह साइच चीदे सीखने वाले हैं, और बीना देरी करते हैं, start करते हैं, और देखते हैं कि sir, IP address, जिस term से शायद हम familiar हो, शायद नहों, यह है क्या, पैर इसका full form देखते हैं students, IP का full form है internet protocol address, और ताकि आप सब लोग अच् करेंगे कि क्या काम कर रहा था, आज तक हमारी communication में networking के अंदर, so असल में यह है क्या, in short अगर हम समझे, so sir, अगर आज user A, अपने घर से, कोई भी एक चीज कूरियर करना चाहता है, user B के घर में, user A, user B को को कोई चीज बेजना चाह रहा है, कोई चीज कूरियर करना चाह रह तो दो चीजे बहुत जरूरी होती है, पहला कि यह जो समान है, यह जो packet है, यह जो चीज है, यह किसने बेजी, और दूसरा है, कहां बेजी, या किसको बेजी, अब किसने में नाम के साथ साथ address आना बहुत जरूरी है, तब ही पता पड़ेगा कि किस address से यह चीज बेजी ग या जब हम नेट्वकंग फील्ड में देखते हैं, तो एक सिस्टम, डूसरे सिस्टम, से बात जब करता है, तो उनको भी अड्रिस की ज़रोगते है और वो address IP address कहलाता है इसका मतलब sir networking में जब भी हम बातचीत करेंगे कोई भी packet किसी को भी बेजेंगे कोई भी communication करेंगे तो IP address वो address है जिसकी मदल से में पता पड़ जागा कि packet किस नहीं बेजाए और किसको बेजाए तो source और destination address जो है वो IP है networking में बातचीत करने के लिए I hope आप सभी को समझ आगया होगा sir जैसे घर के address होते है वैसे system के address को IP address कहा जाता है और यह address use कहां पे होते हैं तो sir यह address networking में बातचीत करने के लिए use होते हैं अब यह दिक कैसा रहा है और यह कितना काम का यह हम समझते हैं तो यहां पर आपको दिखे रहे होंगे टोटल 4 पेर नमबर 1, पेर नमबर 2, पेर नमबर 3 और पेर नमबर 4 जिसमें क्योंके मैंने एक रैंडम IP लिखे तो यहां पर लिखावा है 17.172.224.47 अब अगर इन 4 पेर के बारे में कुछ बेसिक चीजे देखें तो सर हर एक पेर की जो साइज है वो है 8 बिट यानि 1 बाइट तो टोटल हमारी IP की साइज हो गई 32 बिट यानि 4 बाइट चार बाइट का एक IP अडर्स होता है और यह IP अडर्स ऐसे ही नहीं होता सबसे खाल बात अब मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं कि यह IP अडर्स हमारी काफी सारी इंफोर्मिशन अपने पास रखता है देखो हर एक सिस्टम का एक IP अडर्स है अब अगर हम ऐसा समझें कि अगर एक यूजर एक ब्लैक हैट हैकर जिसका मतलब एक बुरा हैकर है वो किसी भी दूसरे यूजर को हैक कर लेता है उसकी वेबसाइट को हैक कर लेता है किसे सिस्टम को खराब कर देता है तो फिर यह पकड़ा कैसे जाता है, कैसे हमारा cyber cell इन criminals को पकड़ता है, इन black hat hackers या बुरे hackers को पकड़ता है, तो इनको पकड़ने के लिए जो चीज हमारे काम आती है, वो है इनका address जो की IP address है, तो इसका मतलब है IP address अपने साथ कोई तो ऐसी information लेके चल रहा है, जिससे हमें प चाहे हम IP की बात करें, या चाहे हम किसी भी address की बात करें, मैं आपको बहुत common सी चीज़ सिखा देता हूँ, जो आप लोगों के हमेशा काम हैईगी, कि आपको कभी भी किसी भी तरीके का address दिया जाए, वो address अपने साथ को information लेके चलता है, वो ऐसी random numbers का address नहीं होता, example के त लेकिन ये भी तो एक address है, अधार काट का number जो है, ये भी तो अपने साथ कुछ information लेके चल रहा है, ऐसे हमारे ATM cards, credit cards, debit cards जो होता है, उन पे भी एक number लिखा होता है, अब क्या ये जितने भी numbers हैं, चाहे हमारी bank account numbers हो, debit credit card numbers हो, अधार काट number हो, या pen card number हो, क्या ये random numbers है, या की बिच्छे कोई meaning है, sir, I think meaning होना चाहिए, ऐसे random numbers से इतनी से चीजों को manage करना तो possible नहीं होगा, तो कभी भी आपको कोई भी address दिखे, तो इस चीज को याद रखना, कि sir, जब भी एक device को, एक address allot करा जाता है, इसको और अच्छे से clear करता हूँ आप सभी को, कि हमारे पास माल लेते हैं, आधार कार्ड है, या फिर हम माल लेते हैं, कोई credit कार्ड है, और credit कार्ड के numbers है, so yeah, my credit कार्ड के numbers है, example के तौर पे हमने numbers लिये है, अब क्या ये numbers ऐसे random numbers है तो नहीं, sir, जब भी किसी चीज को कोई address allot करा जाता है, numbers या letters या alphabets किसी भी form में, कोई identity allot करी जाती है, तो ये देखा जाता है, कि वो device, वो particular चीज, किस range में काम आने वाली है, तो आज अगर मैं बात करूं, हमारे किसी भी credit card की, जैसे माल लेते हमने बात करी, ICICI के credit card की, तो अब ये जो ICICI का हमारा credit card है, पहले हमें इस question का answer ढूनना होगा, कि इसका जो use है, वो किस range में है, तो मुझे बता, ICICI का credit card क्या पूरे world में use होता है, या एक country में use होता है, या केवल एक state में use होता है, सर, credit cards normally देखा जाए, तो एक country के लिए heat बनाये जाते है, country के लिए define करे जाते है, instead of क्योंकि international cards हो, तो यहाँ पे, अब अगर हमें पता है किसका use, केवल और के country के अंदर हो रहा है, तो हमारे पास पहले question का answer आ चुका है, अब अस इस entry को, इस entity को, जो हमें पता है कि में इंडिया में use हो रहा है, हमें इसे छोड़े छोड़े past में categorize करना है, जैसे सबसे पहले अगर में इंडिया को divide करना चाहूं, जो कि, इसका मतलब कि सर, अगर हम इंडिया को divide, या divide से भी word नहीं रहा है, हम कहेंगे categorize करना चाहें, इसको कुछ-कुछ parts में define करना चाहें, तो कैसे कर सकते हैं, तो सब country के बाद अगर define करा जाता है, तो दूसरी entity हमारे पास हमेशा क्या आती है, state आती है, इसका मतलब कि second entity से state हो सकती है, और उसके बाद state को और चोटा define कर दिया जाता है, यानि state के बाद से city आता होगा, अब इन साइच चीजों का role क्या है, तो role यही है, कि पहले देखा जाता है, कि कोई भी identity किस range में use होगी, तो उसको कुछ parts में divide करा जाता है, और उसी के behalf पे special IDs, यानि unique IDs बनाई जाती है, और वो हमें दी जा इसका जो पहला pair है, हो सकता है, यह पहला pair यह बता है, कि सर यह कौन से state के लिए बनाया गया pair है, कौन से state को define कर रहा है, तो माग लेते हैं, सर यह राजिस्तान को define कर रहा है, अब अगर पहला pair राजिस्तान को define कर रहा है, तो second pair किस चीज़ को define कर रहा होगा, राजिस्ता को अगर हम कुछ पांच में डिवाइड करने की कोशिश करें तो क्या बनेगा एक स्टेट के बाद हमारे पास क्या एंटिटी जाती है तो इसका मतलब सेकिंड पर यह बता रहोगा कि कौन सी सीटी के लिए बनाए गया पेर है यानि सरी हमें बता रहा है कि सर यह जैपूर के बनाए गया पेर है अब जब हमें स्टेट और सीटी पता पढ़ चुका है तो थर्ड पेर नॉमली क्या बताएगा सर अब सिटी के लिए जाने के बाद तो थर्ड पेर एक्जैक्ट ब्रांच का डिटेल बता देग अभी कौन से ब्रांच ने एड्रस अलॉट करा था तो हो थर्ड पेर डिफाइड कर रहा है तो फोथ पेर क्या डिफाइड करेगा फोथ पर पताएगा यूजर कौन सा है यह मैंने एक एक्जामपल लिया है ताकि आपको यह समझ आ जाए कि जब भी आपको नंबर्स के फर्म में या किसी भी फर्म में कोई आइडेंटिटी card के, तो starting का पहला pair fill करने के बाद ही, वो आपके card का type, या आपके bank का जो नाम है वो define कर देता है, इसका मतलब कि सरमाह जो pair था, वो ऐसे ही नहीं था, वो एक meaning लेके चला था, बिना पूरा number लिखे है, उसने बता दिया कि कौन सी branch का आपका कौन सा card है तो exactly same चीज हर address के साथ होगी और IP address के साथ भी वो ही चीज होगी I hope आप सभी को ये समझ आया होगा और अगर ये clear हो गया है, तो आप लोग मुझे बताएंगे कि इस हिसाब से IP address अपने साथ क्या information लेके चल रहा होगा सबसे पहला सवाल हमें ये पूछना है कि sir IP address use किस range में हो रही है किस range में IP address use होता है तो sir IP address के मदश से हम पूरे world में किसी से भी बात कर सकते है इसका मतलब कि IP address का use क्या हो रहा है पूरे कि पूरे world में हो रहा है www.worldwideweb में हो रहा है अब पूरे world में अगर मैं कुछ entities define करना चाहूं, words को केटेगराइज करना चाहूं कुछ सब केटेगराइज पार्ट में डिवाइट करना चाहूं तो क्या आएगा मैं पास वर्ल्ड के बाद क्या आता है सर वर्ल्ड के बाद तो हमेशा कंट्री आती है वर्ल्ड को कुछ पास मगनम categories करते तो हमेसा country आती है हमारे पास इसका मिजब सब जिजव मारा πुरा IP address इसका पहला पेयर है वह शाइद यही define करेगा कि ये कौनसी country के लिए ये कौनसी country को allot करा गया है कौनसी country के लिए बनाया गया है या कौनसी country को allot करा गया है तो example के तौर पर माल लेते हैं कि सर ये इंडिया को अलॉट करा गया IP address है इस हिसाब से country के बाद अगर मैं उसको कुछ sub categories में divide करना चाहूँ तो second category क्या होगी very good second category होगी सर state और state को कुछ categories में divide करना चाहूँ तो तो सर वैसे तो हमारा पास city आता है लेकिन केवल city की information थर्ड पे लेके नहीं चलेगा यानि पहले पे इने बता है कि इंडिया की IP दूसरे पे इने बता है state जैसे की राजिस्तान को ये address अलॉट करा गया था थर्ड पेर वैसे तो city बताना चाहिए सर लेकिन केवल city नहीं बताएगा जिस तरीके से हमारे credit card का जो थर्ड पेर था वो bank का नाम और उसका address बता रहा था वैसे ही हमारा पास city के साथ साथ एक address और बताएगा एक और information देगा वो है ISP की example के तोर पे के सर ये बताएगा के जैपूर में जो जियो का office है उसको हमने ये IP रस अलॉट करा था था थर्ड पेर ने क्या बता दिया city प्लस हमारा ISP का नाम तो हमें पता पढ़ गया के सर जो हमारा internet service provider है वो जियो है इस IP का जो internet service provider है वो जियो है और इस जियो का जो office है वो जैपूर में है तो अब अगर हमें कुछ भी information लेनी है तो हम जैपूर के जियो office के पास जाएंगे और बात आएगी के सर फोर्ट पेर अपने साथ क्या information ल इक चलता है तो अगर कोई भी user का IP address आपको मिलता है तो उसको track कैसे करा जाता है किसर जो एक logical process कहता है वो यह कहता है कि आपको third pair तक आते आते यह पता पढ़ जाएगा कि वो कौन सी ISP है और उसको office कहां पे तो हमें पता पढ़ गया सर ISP जियो है और उसको office जैपूर में तो जैपूर के उस जी office में जाकर हम कहेंगे कि एक particular time period पर जैसे मान लो हमने देखा कि बारा बच के 10 मिनट पे crime हुआ बारा बच के 10 पी एम पे crime हुआ तो हम क्या करेंगे ISP के पास जाएंगे और उनको कहेंगे कि बारा बच के 10 मिनट पे यह जो IP address है यह IP address किस user को दे से जाधा तर जो criminals होते हैं या cyber criminals होते हैं उन्हें track करा जाता है hope आपको clear होगा कि IP अपने साथ किती information लेके चल रहा है IP में एक बात और खास है वो यह है किसरे जो IP के pairs हैं यह कितने होंगे यह जो numbers है कि कुछ भी आ सकते हैं यह आपे नहीं केवल 0 से लेकर 255 की range के अंदर ही IP addresses बनाया जाते हैं और use ले जाते हैं यह इनकी limitations है I hope आप सभी को IP के बारे में इतरा तो clear होगा अब सर आइपी में हमारे पास दो types हैं IP के एक IP V4 और IP V6 क्यों इन IPs की जरूते V6 क्या हैं क्या दोनों में differences समझते हैं सबसे पहले हमारे पास हुआ यह ही कि IP V4 को introduce करा गया V4 का मतलब है version 4 V4 को introduce करने से क्या हुआ किसा इसके अंदर जो एक IP का address होता था total 32 bit होता था इसका जो address का format है वो dotted decimal notation होता था यानि आप देख सकते हो हर एक pair के बाद dot के जरी उसको define करा जा रहा है total 4 pairs हैं इसके अंदर हमारे पास इसमें सर हमें एक चीज़ का ध्यान रखना जाता था कि 0 से 255 की range के अंदर का ही IP address हो सकता है इसकी जो prefix notation यानि जो उसकी starting reward करती थी लिखने की वो उती थी 192.168 और उसके बाद 00 जो host है उसको define का जाता था यानि या पर अलग-अलग numbers आ सकते हैं अब यहां पे जो ध्यान देने like point है वो यह है कि sir IPv4 के जरिए हमें पता है 0 से 255 के अंदर के numbers यह हम यूज ले सकते हैं अब अगर आगर आप इनके combinations देखे कि हमाँ पास कितने IP addresses हैं यूज करने के लिए किसी को भी networking में बातचीत करनी है तो IP address उसके पास होना पड़ेगा तो यहां पर ही हमें बताता है कि 2 की power 32 यानि 4.7 billion addresses IPv4 आपको दे सकता है इसका मतलब 4.7 billion लोग एक ही time पे internet access का सकते इतने IP addresses हमारे पास है लेकिन अगर करते हम साथ में सर्च करते हैं तो हम चलेंगे अपने ब्राउजर पे और वहां पर जाके देखेंगे active internet users in world तो यहां पर आपी figure देख सकते हो जो की कह रहा है 5.3 billion internet पे users आज के time पे active है और यह हमें जो pair दे रहा है वो 4.7 है तो इसका मतलब internet पे users जादा है और IP address इसका में और इसके भी कुछ तरीके हैं जिसकी मदद से यह आज तक manage हो रहा था हूँ क्या है मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ type of IP address में बहुत अच्छे से देखेंगे लेकिन IP address के combinations तो कम है users के साब से तो इसी लिए IPv6 को introduce करा गया ताकि हलको internet बहुत अच्छे से access कर सके IPv6 और कुछ नहीं है क्योंकि IP address के पास जो payers थे वो कम पढ़ रहे थे internet पे users बढ़ चुके है digital India हो चुका है और पूरे world में internet पे users बढ़ते जा रहे है उस वजह से हमें और IPs की जरूते है और और IP हमें मिल रही है IPv6 की मदद से तो IPv6 में क्या हुआ कि sir IPv6 की जो size है जो IPv4 का updated version है ताकि जादा IP addresses करें जा सके उसकी size है 128 bit जो की 32 bit से बहुत जादा है यहां पे hexadecimal notations होते हैं जिसका मतलब यहां पे numbers plus 0 से लेकर जिसका मतलब यहां पे numbers 0 to 9 and alphabets A से लेकर F तक के जो combinations है वो बनाए जाते हैं और यह पेर जो है बहुत बड़ा है इसका मतलब माँ पास बहुत सारे combinations है कितने हो सकते हैं तो आप देख सकते हैं 2 की power 128 यानि 340 trillion trillion addresses हमारे पास IPv6 दे सकता है इसका मतलब आने वाले कई सालों तक IP कम नहीं पड़ेगी तो यहां पेस का prefix notation बता रहा है prefix notation का मतलब और कुछ नहीं ह कि IP के starting में आपको क्या pairs normally देखने को मिलते हैं क्या format देखने को मिलता है तो यह बता रहा है कि साल आपको कुछ ऐसा format देखने को मिलता है I hope इतनी चीज़े आपको clear होगी बहुत detail में अभी नहीं जाना है दिरे दिरे जरू जाएंगे अभी हमें इतना clear करना था कि IPv4 के ज version को introduce करा गया जो कि IPv6 although अभी IPv6 complete use में नहीं आया है start हो गया है लेकिन हर कोई IPv6 को पूरा adopt नहीं कर पाया अभी चीज़े चल रही है इन प्रसेस है काफियत तक इसका adoption start हो चुका है तो आप सभी को IPv4 और IPv6 बहुत अच्छे से clear होगा अब सवाल यह है कि हमाना पास कि इने types है IP addresses के अभी जो हमने देखा वो IPv4 IPv6 versions थे IP के पहले पुरारा version है फिर रहा version है लेकिन कोई भी version हो इनके अंदर कुछ types होते है इनके काम के साब से इनके use के साब से वो type है public, private, static and dynamic अब इन 4 types का मतलब क्या है कौन क्या काम कर रहा है क्या इनके अंदर difference है यह समझन के लिए हम दो-दो types को उठाएंगे जैसे हमने देखा था सबसे पहले हम समझेंगे कि public और private IP address क्या है कैसे काम करते हो दोनों में difference क्या है इसको और अच्छे से clear करने के लिए students next slide पर चलते हो देखते है कि public and private दोनों में difference क्या है दोनों के काम करने के तरीके में क्या difference है हमने अभी तक types of network पड़ेता है हो सभी को याद होगा land man or van correct तो पहले यह देखते है कि कौन सा IP कौन सी range में काम आता है यानि कौन सा type कहां पे काम आता है use क्या है कि सर जो private IP address है वो आपके लिए useful होता है केवल औ 15 सिस्टम बात करते हैं उसको हम local area network कहते हैं तो शायद यह हमें यह कहना चाहरा है कि सर यह जो आपके 10 15 यह तीन चाहरा सिस्टम आपस में बातचीत कर रहे हैं जब इनको छोटी सी range में बातचीत करनी है तब इनके पास private IP address होना चाहिए कौन सा IP address होना चाहिए private IP address क्योंकि private IP बोल रहा है कि मेरा काम है local area network में बातचीत करने में मदद करना तो जब छोटी सी range में बातचीत हम करते हैं तब हमारे पास कौन सा IP address होना चाहिए सर private IP address होना चाहिए हमने कहा ठीक है तो पब्लिक कहां काम आता होगा सर पब्लिक काम आएगा सर पब्लिक IP address काम आएगा वहाँ पर कौन सा IP address काम आएगा पब्लिक IP address वाइड एरिया network पूरे वर्ड में कम्यूनिकेशन करने के लिए तो हमने का ठीक है ये तो समझ आया कि कौन सा IP कौन सी range में काम आ रहा है private IP local area network में काम आ रहा है और public IP वाइड एया network में बात करने के काम आ रहा है लेकिन इसको और अच्छे से समझने के लिए मैं आप एक example normally लेता हूं वो यह है कि public IP को मैं मानता हूं मैं real name की तरह अपने real name की तरह और private IP को मानता हूं मैं अपने nickname की तरह example की तरह पर अब अगर एक user है इस user का जो nickname है वो कुछ भी हम रख देता है आप लोग suggest कर सकते हैं क्या nickname हम रख सकते हैं तो मैं यहाप फिलाल इसका नाम रख देता हूं Nick ठीक है निक ही इसका nickname है इस नाम से इस user को कौन जानता है कौन बुलाता है के सर इसके जो घर में दो इस नाम से address कर सकते हैं इससे बात कर सकते हैं और इसे जानते हैं हमारे nickname से हमें कौन जानता है हमारे घर के कुछ लोग क्या ऐसा possible है कि अगर आप अपनी company किसी corporate sector में जाए कहीं बाहर जाए अपने घर से दूर कहीं जाए out of country कहीं जाए तो क्या यह possible है कि आपके nickname से आपको कोई identify कर पाए आपको कोई define कर पाए आपसे कोई communication यानी बाचीत कर पाए possible नहीं है because sir हमारा वो जो नाम था वो valid या उसके use केवल और केवल उस चोटी सी range में था हमारी local area network की ही range में था जो हमारे close one थे वो ही हमें उस नाम से जानते थे और वो ही हमें उस नाम से बुनाते address करते थे यानी इस नाम के जरी हमसे कौन बाचीत कर सकता था केवल हमारे close one जो हमारी local area network की range में हमारी चोटी सी range में लेकिन अगर मैं बात करूँ real name की तो मैं world के किसी भी हिस्से में चला जाओं किसी भी कोने में चला जाओं मुझे address कैसे करा जाएगा मुझे अगर कोई बुनाएगा मुझसे कोई बातचीत करेगा तो कैसे करा जाएगा मेरे government documents में जो मेरा नाम लिखा है जो मेरा real name official name है उसी से मुझे address करा जाएगा उसी के IP address है वोसल आपके निक नेम की तरह होता है जिसका मतलब इसकी मदस से इस address की मदस से आपसे केवल आपकी range में छोटी सी range में local area network की range में जो लोग जुड़े हैं वो ही बात कर सकते हैं आई हो इतना सभी को clear होगा और इस चीज़ को अच्छे से clear करने के लिए एक rule हम यहाँ पर define कर रहे हैं जिससे हमें confirm हो जाए इनके काम और आगे चलके hacking हमाई लिए और भी आसान हो जाए cyber security हमाई लिए और भी आसान हो जाए तो वो rule बहुत easy है पहला rule कहता है कि सर एक private IP कभी भी public IP से direct communication नहीं कर सकती एक private IP अपनी range के बार बात कर सकती है बिल्कुल नहीं कर सकती तो private IP के range local area network है और public IP के range wide area network है पहला rule तो यह है कि private IP public IP से direct बात नहीं कर सकती और public IP private IP से direct बात नहीं कर सकती यानि दोनों आपस में direct communication नहीं कर सकते तो sir क्या करेंगे private IP केवल और केवल बात कर सकती है private IP address से बट यहाँ पे second rule आता है जो कहता है कि range जो है वो same होनी चाहिए अब range क्या बता रही है कि sir private IP तो local area network में काम करता है इसका मतलब private IP किसी भी दूसरे private IP से बात का सकता है लेकिन तब जब वो उसके local area network के अंदर है otherwise नहीं और same public IP के लिए भी है बस difference यह है कि public IP किसी भी दूसरे public IP से बात कर सकती है वो उसकी range में होनी चाहिए और उसकी range wide area network यानि पूरा world है इसका मतलब भी किसी से भी बात कर सकती है दोनों rules आप सभी को याद रखनें अच्छे से ताकि आगे आपके काम आ सके है ना होप अच्छे से clear होगा आपको private कभी भी public से direct बात नहीं कर सकती public कभी भी private से direct बात नहीं कर सकती और private किसी से बात करेगी तो दूसरी private से करेगी वो भी अपनी range में local area network में public की से से बात करेगी तो public से ही करेगी वो भी अपनी range wide area network में so ये तो था private और public IP address अब सर्थ दो और टर्म्स थी आप सभी को याद हो तो ये दो टर्म्स बाकी है static और dynamic ये दोनों हमें क्या कहती है इन दोनों का काम क्या है तो समझते है सबसे पहले हम बात करते है static की ये word आपने पहले कहीं न कहीं जरूर सुना होगा क्या को मुझे बता सकता है static मतलब क्या होगा static का मतलब जैसे इसका नाम define कर रहा है fix कोई ऐसी चीज जो बिलकुल fix हो change ना होती हो time के साथ में और dynamic का मतलब के साथ time period के gap से change होती रहा उससे dynamic कहते हैं हम नॉर्मल ही तो अब यहां पे static और dynamic में फर्क किया उनका use क्या है यह उनको क्यूं बनाया जा इन types को क्यूं define करा जा आप सभी को याद होगा कि IPv4 address जो था sir उससे हमारे पास किवर 4.7 billion addresses ही बनाया जा सकते थे pairs ही बनाया जा सकते थे जबकि internet पे active users कितने है sir more than 5.3 billion अब यहां पे यह IP और इस IP की जो difference है यह जादा है मतलब number of users और IP की हमारे पास जो range है जो limitations उनके बीच में difference जादा है तो यह आज तक manage कैसे करा जा रहा था मतलब अभी तक IP v4 address जो है वो use कैसे आ रहा था तो यहां पे इन लोनों का role play होता है इनका कहना बहुत normal सी बात ही है कि sir एक system है इसको internet पे बातचीत करनी थी तो इसको हमने एक IP address दिया example के तोर पे मैं माल लेता हूँ के 4.4.4.4 इसको हमने एक IP address दिया कोई भी दिया हो public private कोई भी हो ठीक है फिलार public माल ले इसको एक address अरॉट कर दिया इस address की मदर से सबसे बात कर सकता है बिल्कुल कर सकता है लेकिन कैसा हो अगर यह switch off हो जाए अगर इसका connection बंद हो जाए अगर यह power off हो जाए यानि यह अभी active नहीं है यह device बंद पड़ा है तो सवाल यह है कि क्या यह IP address अभी इसके काम आ रहा है बिल्कुल नहीं आ रहा क्योंकि IP address का काम तो सर इंटरनेट पे बात्चीत करने का है और जब वो device ही बंद पड़ा है वो इंटरनेट पे बात नहीं कर रहा तो यह IP address इसके use आ रहा है क्या नहीं आ रहा हो सकता है इस user का जो net pack है जो net का balance यह कराता है इंटरनेट का जो recharge यह कराता है हो सकता है वो खतम हो गया हूं तो क्या अभी इंटरनेट चला सकता है नहीं चला सकता ऐसे ही किसी भी reason की वज़े से अगर यह user इंटरनेट access कर ही नहीं रहा है तो इसको IP की क्या जूरूरत है यह dynamic IP का कहईदा है तो dynamic IP और static IP कह रहा है कि सर इसको इस IP की जूरूरत नहीं है तो क्यों नहीं IP तब तक के लिए किसी दूसरे user को दे दी जाए ताकि वो इंटरनेट पर अच्छे से बात का सके अब हमें पता है कि इंटरनेट पर आज की टाइम पर 5.3 billion active users है लेकिन क्या वो एक ही time पर active है मतलब क्या 5.3 billion users एक ही time पर इंटरनेट चला रहा है तो possible ही नहीं है अगर हम हमारा time schedule भी देखें तो अभी काफी सारी ऐसी countries है जहां पर रात हो रही है लोग सो रहे इंटरनेट नहीं चला रहे कोई कुछ काम कर रहा है किसी का mobile बंद है अलग-अलग reasons है क्या सब लोग एक time पर इंटरनेट पर active हो सकते है यह तो नहीं हो रहा है अभी यहां पर तो exactly वो same चीज यहां पर follow करी जा रही है कि सब एक time पर active नहीं है बली 5.3 billion users है पर 5.3 billion users एक time पर active नहीं है तो क्यों ना जब एक IP किसी के काम नहीं आ रहा तो दूसरे user को दे दिया और आस तक ऐसा ही होता है इसका मतलब कि सर हम हमारे mobile में हमारे computer में जो भी net चला रहा है हम सब के पास कौन सा IP address है हम सब के पास है dynamic IP address अब यह बात हम क्या check कर सकते हैं क्या चीज़ confirm कर सकते हैं तो एक चोटा सा experiment करते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे सर हम सब अपने अपने system से अपने browser पर जाएंगे experiment आप सभी को try करना और मुझे comment session में बताना है कि क्या आपके पास static IP address था या dynamic था experiment क्या मैं बता देता हूं आप सब लोग अपने अपने mobile से browser पर जाएंगे और वहाँ पर जाके लिखेंगे what's my IP my IP space v4 आपको लिखके enterprise करना है जो सबसे पहला address आपके पास है आप वहाँ पर click कर देंगे click करते ही आपके पास आप देख सकते हो कि आपका जो IP v4 address है वो आपको दिखा रहा है इस address को हम क्या करेंगे copy करके कहीं पर note कर लेंगे कहीं पर save कर लेंगे यह task आपको करना है watch my IP की website पर जाना है अभी आपके पास जो IP address है आपको इसको देखना है और अपने किसी भी tab में रख लेना है या फिर इसके जो लास्ट के number है जैसे 233 और 235 इसको याद रखना है एक चीज़ का ध्यान रखना है जितने भी लोग mobile से इस browser पर आए हैं वो अपने mobile data से ही browser को access करें किसी hotspot या wifi से ना जुड़े हुए हो आपको बस इतना ही ध्यान रखना है mobile में जो mobile का personal net होता है SIM के जरीए जो हम चलाते है वो active हो आप website पर जाओ उससे refresh करो देखो आपका IP address क्या है उसे कहीं पर note कर लो ये करने के बात क्या करना है कि सब हम सभी के mobile में airplane mode होता है इसका navigation बार होता है उसे scroll down करेंगे airplane mode को activate करेंगे जिसका मतलब है कि वो मेरे complete network को बंद कर देगा यानि अब मैं IP address को use नहीं ले रहा हूँ और अगर ऐसा है तो ऐसे case में IP address change हो जाना चाहिए अगर में पास dynamic IP address है तो हम कुछ देर के लिए IP address को बंद रखेंगे यानि हम airplane mode को on रखेंगे और अब अब airplane mode को off कर देंगे जिसका मतलब हमाँ system फिर से start हो जाएगा माँ system का network फिर से start हो जाएगा अब आपको करना बस इतना है कि आप जिस website पे थे उसको refresh करना है उसे reload करना है और देखना है कि क्या आपका IP address change हुआ या नहीं हुआ अगर आपका IP address change हो IP address था आगे भी रहेगा और इससे हमें कोई difficulty नहीं होती ठीक है हम easily networking में बाक्षित कर पाते हैं static IP क्या कहता है तो स्टाटिक IP address का कहना है एक बाई हाँ पर face से define कर देते है static को static का कहना यह है कि अगर एक बार किसी system को मैंने कोई address alert कर दिया example के तौर पे 4.4.4 तो चाहए व पतलब इस user को कुछ extra pay करके इस address को खुद के लिए register करना पड़ेगा जो कि आज के time पे service करते हैं आप अगर किसी भी website को देखो WSQTAC की website भी किसी system पे चल रही है हर website एक system पे चल रही होती है तो इन system का जो IP address होता है वो fix रहता है वो time के साथ change नहीं होता तो यह static addresses किसको दिया जाना है सर वो systems जिनको इसकी जरूत है जो extra pay करके services को purchase करते हैं यानि servers को I hope आप सभी को private, public, static और dynamic यह चारो types के IP addresses बहुत अच्छे से clear होंगे अब खास बात यह है कि public के अंदर भी static और dynamic होता है प्राइवेट के अंदर भी static और dynamic होता है बस range ही तो different है बाकी concept हो same है इसको IP की जरूत नहीं हो change होती जाएगी या फिर उसको fix IP देती जाएगी I hope इतना आप सभी को बहुत अच्छे से clear होगा अब हम next video में देखने वाले है Mac address के बारे में एक बहुत शांदार entity है यह इसके बारे में का जाता है यह hardware address है इसके बारे में यह का जाता है कि हमेशा के लिए change नहीं होता तो हम इसको change करके देखेंगे और शायद हमेशा के So see you hackers, मिलते है next video में